हम्म, कितनी मस्त नींद आई आज। लेकिन टाइम क्या हो गया यार? ओ गॉड, नौ बज गए। आज फिर से उठने में देरी हो गई। मम्मी जी क्या सोचेंगी मेरे बारे में? लगता है आज तो मैं गई काम से। घड़ी में सुबह के नौ बज चुके थे और घर की बहू माया सोकर अभी उठी थी। माया को लगा कि आज उसकी खैर नहीं। वो अपनी सास ममता से बहुत डरती थी। किसी तरह हिम्मत करके वो नीचे हॉल में गई तो देखा मेज पर उसकी सास ममता और उसका हस्बैंड कुंदन नाश्ता कर रहे थे। तभी ममता की नजर माया पर पड़ी और उसने माया से बड़े प्यार से कहा, अरे उठ गई माया, चलो जल्दी से फ्रेश होकर आ जाओ, मैं तुम्हारे लिए नाश्ता लगाती हूँ। माया को लगा कि उसकी सास उस पर तंज कस रही है। वो जल्दी से वहां से चली गई और सोचने लगी कि क्या वाकई उसकी सास इतनी अच्छी है या फिर अब उसकी शामत आने वाली थी। दरअसल माया और कुंदन की शादी को अभी एक हफ्ता ही हुआ था, पर लाख कोशिशों के बाद भी माया की आंख सही समय पर नहीं खुल पाती थी। हालांकि ममता ने कभी इस बात को लेकर उसे कुछ नहीं कहा, लेकिन आज माया को बहुत डर लग रहा था कि कहीं कुंदन के जाने के बाद उसकी सास उसकी क्लास ना ले ले। कुछ देर के बाद माया नीचे आई तो देखा उसने खाने की मेज पर खाना लगा हुआ था। उसकी सास ममता ने उसके लिए नाश्ता लगा रखा था। आ जाओ माया, नाश्ता कर लो। सॉरी मम्मी जी, वो पता ही नहीं चला और सुबह के नौ बज गए। अरे क्या हो गया, अभी तो मैं जवान हूँ, अभी तो मैंने सारे घर का काम कर लिया है, फिर जब मैं बूढ़ी हो जाऊंगी ना तो ये सारे घर का काम तुम्हें ही करना पड़ेगा। ठीक है। ममता मुस्कुराकर किचन में चली गई और वहां माया नाश्ता करते करते सोचने लगी कि उसकी किस्मत वाकई इतनी अच्छी है जो उसे इतनी बढ़िया सास मिली है। नाश्ता करने के बाद दोनों सास बहू टीवी देखने लगी। तभी स्क्रीन पर मौजूद न्यूज एंकर ने बताया, कल रात सोनपारा के बैंक में डकैती की कोशिश हुई। डकैतों ने बंदर बना के बच्चे को बैंक लूटने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रहे। कुछ लोगों का कहना है कि यहाँ पर कोई उड़ता हुआ आया और ना सिर्फ उस बच्चे को बचाया बल्कि डकैतों को भी बांध दिया। फिर वो शख्स उड़ गया। अब वो डकैत पुलिस की हिरासत में है। किसी को नहीं पता था कि वो कौन है और ये किसने किया। क्या ये न्यूज वाले बिना पीआरपी के लिए कुछ भी दिखाते हैं? नहीं मम्मी जी, इसमें कुछ तो सच्चाई होगी ना, तभी तो ये लोग। अरे बहू रानी, कभी कोई आदमी भी उड़ता है क्या? और ये सुपरमैन ना बस कहानियों में होते हैं, असल जिंदगियों में नहीं। माया ममता की बातें सुनती रही।
वो अपनी सास को समझने की कोशिश कर रही थी, क्योंकि अब तो उसे सारी जिंदगी ममता के साथ ही रहना था। ये सोचते सोचते माया किचन में गई तो उसने देखा कि पूरा किचन शीशे की तरह चमक रहा था। माया समझ गई कि उसकी सास को सफाई का बहुत शौक है और ख़ासकर वो अपनी रसोई को तो एकदम चमका के रखती हैं। फिर अगली सुबह, बढ़िया, आज तो मैं जल्दी उठ गई, मम्मी तो अभी तक सो रही होंगी, अच्छा मौका है, आज मैं सारा काम खुद करूंगी और वो जब उठ जाएंगी तो कितनी खुश होंगी। ये सोचकर जैसे ही माया किचन में गई तो उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। उसने देखा कि ममता एक कोने में खड़ी है और अपनी उंगलियों से इशारे कर रही है और इसके इशारों पर किचन का सारा काम खुद ब खुद हो रहा है। ये देखकर माया के माथे से पसीना छूटने लगा और ठीक उसी वक्त माया को ऐसा लगा कि जैसे कोई उसे पुकार रहा हो। माया, माया उठो, कितनी देर हो गई। मम्मी जी, मम्मी जी, आप पर, आप तो, मैंने तो आपको, क्या बोल रही हो, कोई सपना देख लिया क्या? हाँ मम्मी जी, बड़ा खतरनाक सपना देखा था। शुक्र है गॉड का कि ये सब तो सपना था, मैं तो डर गई थी। माया नहा धोकर बाजार से सामान लेने गई तो उसने मोहल्ले की औरतों को बातें करते सुना। उसे पता चला कि पड़ोस की औरतें उसकी सास को ज़्यादा पसंद नहीं करती थीं, क्योंकि ममता कभी उनसे बात नहीं करती थी। ये सोचते सोचते माया बाजार की तरफ बढ़ चली। तभी कहीं से कुछ शोर सुनाई दिया। क्या हुआ यहाँ? अरे उस घर में आग लग गई है और यहाँ पर दो छोटे छोटे बच्चे हैं, उनके माता पिता ऑफिस गए हैं, उन्हें कौन बचाएगा? गॉड, उन बच्चों की रक्षा करो, मैं अभी पुलिस को फोन करती हूँ। अगले ही पल बहुत तेज रफ्तार से उड़ता हुआ बाहर निकला, जिसके हाथ में दो बच्चे थे। इससे पहले कि उस शख्स को कोई देख पाता या उससे कुछ पूछता, वो बच्चों को वहीं छोड़कर फिर से कहीं गायब हो गया। पर माया ने उसका हाथ देख लिया था और वो जान गई थी कि असल में वो फरिश्ता कौन है। मम्मी जी, आप ही हो ना? क्या बोल रही हो? मैं मतलब वो उस दिन बैंक, उससे पहले डैम में डूबते हुए लोग, ब्रेक फेल बस को रोकने वाली, और आज उन दोनों बच्चों को आपने ही बचाया था ना? क्या बोल रही हो माया, तुम ठीक तो हो ना? ये क्या अनाप शनाप बोल रही हो? मम्मी जी बस कीजिए, मुझे सब पता चल चुका है। जब आपने उन बच्चों को पकड़ा था तो आपके हाथ में वो बड़ा सा कंगन देख लिया था मैंने। मुझसे कुछ छुपाने की ज़रूरत नहीं है आपको। हम्म, तो आखिरकार मैं पकड़ी ही गई। देखो माया, ये सब कुछ मेरे इस जादुई कंगन की वजह से ही है। जब मैं छोटी थी तो ये मेरी माँ ने मुझे दिया था ताकि मैं इस जादुई शक्तियों का इस्तेमाल करके ज़रूरतमंद की मदद कर सकूं। हालांकि मैं इससे छोटे मोटे काम निपटा ही लेती हूँ। अच्छा, मतलब ये कोई सपना नहीं था, सब कुछ सच ही था। हाँ, मगर इस बारे में किसी को पता ना लगे।